Hello everyone, welcome to Feedback Academy. I am PV Sharma and इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे BUBONIC PLAGUE के बारे में। ये क्या है, कहाँ से ये ओरिजिनेट हुआ है, डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज पे इसका क्या इफेक्ट पड़ सकता है इंक्लूडिंग इंडिया। इन सारी बातों पे हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो बेसिकली ये जो BUBONIC PLAGUE है ये भी रिसेंटली रिपोर्ट हुआ है फ्रॉम द बयान नूर डिस्ट्रिक्ट, जो कि है नॉर्दर्न MONGOLIA CHINA में। सो बेसिकली जैसे ही ये रिपोर्ट हुआ था तो एक लेवल थ्री वार्निंग इशू हो चुकी है वहाँ के जो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल डिपार्टमेंट है, जिससे कि वो इस प्लेग को वहीं पे रोक सके एंड वो ज़्यादा स्प्रेड ना हो China के अंदर भी। सो, पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि BUBONIC PLAGUE है क्या। सो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस BUBONIC PLAGUE को बताया है कि ये एक डिजीज़ है जो कि बैक्टीरिया यर्सिनिया पेस्टिस से होती है। एंड ये जो बैक्टीरिया होता है ये पाया जाता है डिफरेंट डिफरेंट रोडेंट्स में, लाइक चूहों में और रैट्स में पाया जाता है, स्क्वेरल्स में पाया जाता है, गिलहरियों वगैरह में। और जो इसका सबसे प्रोमिनेंट सोर्स है उसको बोलते हैं मैरमोट। मैरमोट एक बड़ी गिलहरी जैसे ही होती है एंड वो रोडेंट फैमिली को ही बिलोंग करती है। सो, जैसे ही चाइनीज न्यूज एजेंसी जिनहुआ ने ये रिपोर्ट करा कि वहाँ पे दो केसेस पाए गए हैं MONGOLIA डिस्ट्रिक्ट में, इस वायरस के बारे में अगर हम और बात करें तो इसको हम लोग Black death भी बोलते हैं। इसको Black death इसलिए बोलते हैं क्योंकि जब ये थर्टीन हंड्रेड्स में यूरोप में हुआ था सो वहाँ के लोगों की स्किन पे ब्लैक मार्क्स आ गए थे, राइट। एंड ये इतना जानलेवा था उस टाइम पे कि इसने nearly half of the European population को अपना शिकार बना लिया था। मगर क्योंकि अभी हम लोग थर्टीन हंड्रेड्स में नहीं है, टू थाउजेंड में है एंड काफ़ी हमारे पास एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स हैं, प्लस हमको ये भी पता है कि China से आया है एंड रिसेंटली कोई भी कंट्री चाइनीज सिटीजन्स को China को अलाउ नहीं करेगी अपने बॉर्डर्स के अंदर आने के लिए। सो इस बैक्टीरिया का जो इफेक्ट होगा अब के टाइम में वो इतना ज़्यादा नहीं होगा जितना कि थर्टीन हंड्रेड्स में हुआ था। अगर हम सिम्टम्स की बात करें कि Black death या फिर BUBONIC PLAGUE के सिम्टम्स क्या हैं, सो फीवर या फिर चिल्स तो एक नॉर्मल कोई भी हमको अगर बीमारी होती है तो उसके सिम्टम्स होते ही हैं। उसके साथ ही इसमें हमको हेडेक होता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा बदन में दर्द होता है, प्लस वीकनेस बहुत ज़्यादा आ जाती है एंड हमको उल्टी करने का मन करता है, राइट। सबसे ज़्यादा चिंताजनक बात इसमें यह है कि ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिट हो सकता है, बट क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि China को अभी ज़्यादातर कंट्रीज इंक्लूड नहीं करेंगी अपने बॉर्डर्स में, सो उसके भी चांसेस कम ही हैं। प्लस China इस बार इंश्योर करेगी कि ये जो प्लेग है वो China के अंदर ज़्यादा ना फैले। मगर हमको फिर भी प्रिकॉशंस तो लेने ही पड़ेंगे। प्रॉपर सैनिटाइजेशन, प्रॉपर हाइजीन जो हमको प्रैक्टिसेस कोरोना वायरस ने हमको आदत डाली है उसको कंटिन्यू रखना है, बिकॉज हमको पता है ये चाइनीज़ उल्टी सीधी चीज़ें खाते रहते हैं एंड कुछ ना कुछ ये लोग आज नहीं तो कल फिर से जनरेट कर देंगे, राइट। सो इसी मैसेज के साथ आप सुरक्षित रहिए, सावधान रहिए एंड जितनी भी हाइजीनिक प्रैक्टिसेस आपने अडॉप्ट करी हैं कोरोना वायरस की वजह से वो आप लोग कंटिन्यू करिए। तो चलिए, अगर आपको ये वीडियो हमारे अच्छा लगा हो, ये जो हमने समरी बताई है अगर आपको यूजफुल लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन दबा सकते हैं ताकि आपके पास ऐसी वीडियो रेगुलरली आती रहे। चलिए फिर थैंक यू वेरी मच, आज के लिए इतना ही।